जे एससी सीजियल परिक्ष पेपर लीक मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है एक के बाद एक इस मामले में नए नए खुलासे हो रहे हैं कई लोगों को अब तक इस मामले में S.I.T. ने हिरासत मिलिया है और कई लोगों की तलाशी अब भी जारी है C.B.I. जाच की मांग लगतार हो रही है इसे बीच आज अखिल जार्खन छातर संग का चरनबद आंदोलन वारप फरवरिशे शुरू हुआ पहले दिन यानि आज राजी के सभी विश्व विद्याल है और कॉलेज में हस्ताक्षर अभ्यान चलाया गया इस अभ्यान का मकसद छात्रों और अभ्यर्थियों को C.B.I. जाच पर जोर देने के लिए एक मंच पर लाना है आजसु पाठी के केंद्री अध्यक्ष सुदेश महतों के निर्देश पर अखिल जार्खन शात्र संग ने समवेधन शील और गंभीर मामले में C.B.I. जाच की मांग को लेकर आंदोलन की रूप रेखात्ताय की है हस्ताक्षर अभ्यान चलाने के लिए विश्व विद्याले और कॉलेज में प्रभारी भी नियुक्त किये गये हैं हस्ताक्षर अभ्यान के बाद दूसरे दिन यानि 13 फरवरी को मशाल जुलुस निकाला जाएगा जबकि 15 फरवरी को सभी जीलों के उपायुक्तों को मांग पत्र स्वपा जाएगा एसी सवाल पर 17 फरवरी को राजभवन के सामने प्रदर्शन किया जाएगा अखिल जहरकन चात्रसंग पूरे जहरकन परदेश में पिछले दिन जो जैसेसी सीजेल का पेपेर लिख का मामला आया था से मामले को लेकर शुरुवाती दीन से आईसू छात्संग पूरे परदेश में आंदोलन करती आई है जिसके बाद अभी वर्तमान में हमारे एकिल जहरकन चात्रसंग के द्वारा पूरे परदेश में चरनबत तरीके से आंदोलन किया जा रहा है जिसमें हमारे मुख मांगे हैं इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे सीजेल परिष्छा का मामला जो उसमें पेपर लिख का मामला आया था उसकी सीबीय जांस की मांग हम लोग कर रहे ऑनतरिक तरीके से भेरोद कर रहे थे उसे हमारे अभ्यारती थे पूछ शात्र पर्तिनिदीफ हैं उन फर जो मुकित नाम वापस किया जाए उनका मुकदमों को निरस्त किया। यहीं मांगों को लेकर पूरे ज्रृर्कन पर्देश हम लोग श्रनबत तरीके से अमेलंड कर रहे हैं जिसमें आज हम लोग हस्ताक्षा रभ्यान कर रहा हैं और कल संध्या वसें आगला कारीकरम हम पूरे ज्रणर के मुख्यालों में जिला उपायुत के माइदम से मुझक मंत्री को ग्यापन सोपने का काम करेंगे। उसके अगला कारिकरम हम लोग का जो होगा वो राज भवन में एक दिवसिया धरना का कारिकरम है। इसके बाद S.I.T. उन पर लगतार निजर बनाए हुए रखी थी। तैस का आयोजन हुआ था लेकिन परिक्षा संचालन के पहले ही प्रश्न पत्र लीक हो गया। इस घटना के बाद ततकालिन पुलिस उपाधिक्षक सदर के नित्रितों में स्पेशल टास्क फोर्स का गठन किया गया था। इसे बीच कांड के अनुसंधान करता सब पुलिस उपाधिक्षक सदर राची का रूटिन प्रकीर्या के तहत इस जीले से स्थानांतरन हो गया। बाद में राची के नवन्यूक्ट डियस पी सदर को इस कांड के अगरितर अनुसंधान के लिए अनुसंधान करता के रूप में नामित किया गया। अविदन से लेकर परिक्षा परिणाम जारी करने का कार आउट्सोर्सिंग एजंसी द्वारा किया जाता है। बतादे कि इस मामले में SIT राची, पलामू और पटना से लेकर चन्नाई तक छापे मारी कर चुकी है। अब तक डेड़ दजन से अधिक लोगों को इस संबध में SIT हिरासत में लेकर पूछताच कर चुकी है। SIT की चार्टी में जांच वच्छा पे मारी में जूटी है। अब तक अब डवचाई जूब तक चुकी है। the follow-up dot in like share and subscribe www.thefollow-up.in